हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर जो है एक मोस्ट इम्पोर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए, ठीक है। तो दोस्तों सुबह मैंने एक वीडियो डाली थी, तो उस वीडियो में फिर बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आ, ऐसा नहीं है, ऐसा है, ठीक है। तो वो आपको क्लियर अभी इस वीडियो में करने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, पूरी मतलब ऑफिशियल अपडेट यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ आप सभी को, ठीक है। बिल्कुल ऑफिशियल अपडेट बताऊँगा और मैं बताऊँगा कहाँ से मैंने कन्फर्म किया है, ठीक है। तो दोस्तों अभी यहाँ पे मैंने सुबह बताया था कि एच पी यू, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे एक्चुअली बहुत सारे कि H P U U G second first second third के एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो मैंने वहाँ पे कहा था कि मुझे कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं दिखा, ठीक है। तो अभी मैं बताता हूँ दोस्तों, ठीक है, जो मैंने कहा था वो ठीक है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है इनका, ठीक है। और जो फॉर्म फिल करने की वेबसाइट है उसी पर उन्होंने बस एक लिंक दिया है, उसी से फॉर्म फिल हो रहे हैं, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि मैं आ, मैं जो बोल रहा था कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है, तो दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है इनका, मतलब जिससे पता चल सके कि लास्ट डेट क्या है, ठीक है। अभी आपको आपको तो मतलब आपको तो फॉर्म ही भरना होता है, बट हमें तो ये भी देखना होता है ना कि कोई हमसे अगर लास्ट डेट डेट पूछे तो हम हमको हम वो तो हमको ही बताना पड़ेगा कि लास्ट डेट फॉर्म की क्या है, कब से भरे जा रहे हैं, ठीक है। तो अभी मैं आपको एक पहले नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये देखो, जैसे इस तरह का नोटिफिकेशन होता है ना, जैसे कोई भी फॉर्म फिल होता है तो इस तरह का नोटिफिकेशन आता है। जैसे मैं पीजी का बता रहा हूँ, मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन का बता रहा हूँ आपको। ये नोटिफिकेशन आया था, यहाँ पे लिखा है कि कब आपके एग्ज़ाम होंगे और किस किस के एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो रहे हैं, ठीक है, कौन सी वेबसाइट से हो रहे हैं और लास्ट डेट क्या है, ठीक है। मेन होता है लास्ट डेट। तो लास्ट डेट दोस्तों ये देखो, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ ना, लास्ट डेट क्या लिखी है, आठ फरवरी। तो पीजी वालों के लिए लास्ट फर लास्ट डेट जो है वो आठ फरवरी लिखी हुई है। मैं जो है इस तरह के नोटिफिकेशन देख रहा था कि इस इस तरह का नोटिफिकेशन कहाँ है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है वो हर बारी ऐसा नोटिफिकेशन आता है और ये मिलता है आपको H P U N I V dot A C dot in जो वेबसाइट है, इनकी मेन वेबसाइट है उसके ऊपर, ठीक है। और ये जो U G second first second third के एग्जामिनेशन फॉर्म जो फिल हो रहे हैं, इसका नोटिफिकेशन वहाँ पे नहीं है, तो ये कन्फ्यूज़न दोस्तों क्रिएट हुआ है, ठीक है। अभी मैं आपको और क्लियर करता हूँ थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि ये इनकी मेन वेबसाइट के ऊपर ऑफिशियल नोटिफिकेशन था ही नहीं। ये मैंने चेक, मैं डेली दोस्तों वेबसाइट चेक करता हूँ, तो यहाँ पे मैंने देखा कि मतलब यूजी का भी नोटिफिकेशन था, पीजी का भी था, बट ये जो अंडर यूजी के जो फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर मतलब ईयरली सिस्टम वालों का जो है एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का नोटिफिकेशन नहीं था, ठीक है। तो मैं तो मतलब मतलब मैं जो है यही वेबसाइट चेक करता हूँ जो H P U N I V dot A C dot in है, क्योंकि इसी पर सभी नोटिफिकेशन आते हैं। तो अभी मैंने देखा कि उनकी जो दूसरी वेबसाइट है exams dot H P U Shimla dot in, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको वो भी दिखाता हूँ अभी, ठीक है, वो भी आपको पूरा मैं क्लियर कर दूंगा अभी इस बात को, ठीक है। नो नोटिफिकेशन नहीं है, अगर जो पढ़ते हैं ना, अभी मैं आपको बता ऐसे बताता हूँ, ऐसे नहीं आप फिर से कंफ्यूज हो जाओगे।
Exams dot H P U Shimla dot in. और अभी दोस्तों मैंने ऑफिशियल भी पता किया है इसका, तो वो भी मैं आपको बताता हूँ अभी, ठीक है। जैसे ही वेबसाइट है, ठीक है, exams dot H P Shimla dot in. तो यहाँ पर देखो ये जो है सेशन 2020-21 इंपॉर्टेंट लिंक्स यहाँ पे दिया है दोस्तों। और अगर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये सीधा आपका जो है रीडायरेक्ट हो जाएगा दूसरी जो इनकी पोर्टल है जहाँ से आपके फॉर्म फिल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से लिखा है click to apply regular UG first semester exam form 2020-21 के लिए, और click here to apply UG first year examination. तो यहाँ पे दिया है इन्होंने कि फर्स्ट ईयर एनुअल EXAMINATION 2020-21 session वाले यहाँ से अप्लाई करेंगे, ठीक है। जिन्होंने आर एम ए रजिस्टर्ड किया है फर्स्ट ईयर EXAMINATION वाले 2020-21 सेशन वाले, वो यहाँ से अप्लाई करेंगे। और जो जो स्टूडेंट हैं सेकंड थर्ड ईयर वाले एनुअल EXAMINATION वाले, जिनका सेशन है 2018 से 19 या 19 से 20 वाले सेशन वाले जो स्टूडेंट हैं, वो इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे। मैं आपको क्लिक करके भी दिखा देता हूँ। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये दूसरे पोर्टल जो है इसके ऊपर उन्होंने रीडायरेक्ट रीडायरेक्ट कर दिया। तो यहाँ से आपके फॉर्म फिल होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी मेन बात यह है कि इन्होंने वहाँ पे ऑफिशियल जो दूसरा नोटिफिकेशन होता है, जैसे मैंने आपको पीजी वाला दिखाया, वैसा नोटिफिकेशन उन्होंने नहीं दिया, तो उसको उसको लेकर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न क्रिएट यहाँ पे हो गया, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि मैंने कंफर्म कर लिया है और आपके जो हैं EXAMINATION फॉर्म दोस्तों फिल हो रहे हैं, ठीक है। और मैंने उनसे पूछा कि आ, मैंने एच पी एक्चुअली मैंने कॉल की थी, ठीक है, एच पी में, तो पहले तो वो आपको पता ही कि उठाते नहीं, बाद में उठाया। तो मैंने उनसे पूछा कि EXAMINATION फॉर्म फिल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि हाँ हो रहे हैं फिल। तो मैंने बोला कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो है ही नहीं। बोले हाँ, वो उन्होंने बोला कि हाँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। तो इसे ये तो पता है, ये तो कंफर्म हुआ कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं था, ठीक है। थोड़ा सा कन्फ्यूज़न इस कारण हुआ। और उन्होंने बोला कि EXAMINATION फॉर्म फिल हो रहे हैं बट ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। और उसकी लास्ट डेट दोस्तों 31 बताई उन्होंने, मेरे ख्याल से उन्होंने 31 जो है लास्ट डेट बताई है। तो जिन्होंने भी अभी तक अपना EXAMINATION फॉर्म फिल नहीं किया है वो अपना EXAMINATION फॉर्म फिल कर सकते हैं अभी, ठीक है। कंफर्म हो गया अभी, एच पी से कंफर्म किया है मैंने, ठीक है। तो अभी अपना EXAMINATION फॉर्म आप फिल कर सकते हो। और दोस्तों देखो जैसे कि इन्होंने लिंक दिया है, इससे मुझे क्या पता चलेगा कि ये लिंक वर्क कर रही है नहीं कर रही है, क्योंकि अभी एच पी यू बी एड के जो फॉर्म फिल मतलब फ़ीस पे करने का ऑप्शन था, आपको पता होगा जो बी एड वाले कर रहे हैं, तो उनकी काउंसलिंग की फ़ीस वहाँ पे फ़िलहाल चली हुई है, ठीक है। फ़ीस पे करने का वहाँ पे लिंक दिया है, बट वो लिंक उसके ऊपर क्लिक कर रहे हैं वो ओपन ही नहीं हो रही। तो यहाँ पर भी मुझे ऐसा कंफर्म मतलब कंफर्म नहीं हो रहा था, क्योंकि जो आईडी तो आपके पास ही होगी ना, जब आप अपनी आईडी ओपन करके देखोगे आपको ही पता चलेगा, ठीक है। हम यूट्यूबर जो यूट्यूब के यूट्यूब के ऊपर वीडियो अपलोड करते हैं उनको कैसे पता, उनको तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन से ही पता चलेगा ना कि उनके एच पी यू के जो हैं सेकंड और थर्ड और फर्स्ट ईयर के EXAMINATION फॉर्म फिल हो रहे हैं या ईयरली सिस्टम वालों के फॉर्म फिल हो रहे हैं एग्ज़ाम वाले, ठीक है। हमको तो वहीं से पता चलेगा, हम थोड़ी यहाँ पे देखेंगे कि उनकी आईडी में, क्योंकि हम हम थोड़ी पढ़ते हैं, पढ़ते हो तो आपको आपको पता होगा कि मतलब आईडी आपकी आईडी में ही ऑप्शन आता होगा कुछ कि EXAMINATION फॉर्म फिल हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, ठीक है।
तो ये बात कुछ थी, थोड़ा सा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो गया था, अभी मैंने कन्फ्यूज़न आपका दूर कर दिया है फिर से। और दोस्तों अगर देखो हमको वैसे ही पता नहीं चलना था क्योंकि आईडी तो आपके अपनी आईडी आपकी आईडी से ही भरते हैं फॉर्म, ठीक है, तो आपको ही पता चलना था, क्योंकि अगर मेरे पास आईडी होती तो मुझे पता होना था कि आईडी ओपन करके ऑप्शन आता होगा कोई ना कोई वहाँ पर एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने का, ठीक है। तो उसका मुझे आइडिया नहीं था क्योंकि आईडी मेरे पास कोई थी नहीं या किसी की आईडी थी नहीं मेरे पास, मैं आईडी ओपन करके देख लेता, ठीक है। तो वो भी आईडी नहीं थी, इसके कारण थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हुआ। तो वो तो आपको पता ही होगा, जिन्होंने भर दिया वो तो उनको तो पता होगा। और दोस्तों लास्ट डेट क्या है, मेन कन्फ्यूज़न ये था कि लास्ट डेट का पता नहीं है। देखो अभी उन्होंने ये तो लिंक दी है बट यहाँ पे कहीं भी लास्ट डेट मेंशन नहीं है कि लास्ट डेट क्या है, तो थोड़ा सा कन्फ्यूज़न इस कारण भी हुआ। तो मैं यही सोच रहा था दोस्तों कि जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन होता है ना, जैसा कि मैंने आपको पीजी वाला दिखाया, तो उसके ऊपर ऑफिशियल नोटिफिकेशन होता है और उसके ऊपर सब कुछ लिखा होता है, कौन कौन फॉर्म फिल कर सकते हैं और लास्ट डेट क्या है एटसेट्रा, सब कुछ लिखा होता है उसके ऊपर। तो ये भी थोड़ा कन्फ्यूज़न था, ठीक है। और दोस्तों ये देखो आप देख सकते हो जैसा कि यहाँ पे लिखा है कि ओनली यहाँ पे लिंक ही अवेलेबल है, ठीक है। तो अभी आपको मैंने बता दिया, आपको लास्ट डेट का पता नहीं होगा, इकतीस उन्होंने लास्ट डेट बताई है, ठीक है। तो इकतीस तक आप जो है अपना जो ये हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर वाले अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। आप देख लेना आपका कौन सा ईयर है, सेकंड है, थर्ड है या कौन सा है, फर्स्ट है, रेगुलर है, कौन सा है, तो आप यहाँ से अप्लाई अभी कर सकते हो, ठीक है। और दोस्तों आप सभी को अगर आप मुझे मेरी बात मेरे वीडियोस देखते होंगे तो आपको पता होगा कि मैं किस तरह की इन्फो इन्फॉर्मेशन आपको देता हूँ, कैसी इन्फॉर्मेशन देता हूँ। बिल्कुल मतलब ऑफिशियल, जब तक मैं ऑफिशियल नहीं देख लेता मैं कोई भी इन्फो ऐसे नहीं बताता आपको सभी को, ठीक है। तो अभी मैंने ये कंफर्म कर लिया है, तो अभी घबराने वाली बात नहीं है। जिन्होंने भी अप्लाई नहीं किया वो अप्लाई कर सकते हैं। और अगर थोड़ा सा भी आपको कन्फ्यूज़न क्रिएट हुआ हो उसके लिए सॉरी, मैं माफ़ी माँगता हूँ आप सभी से, क्योंकि थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो गया था आ, सच में, क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं था उसकी वजह से थोड़ा सा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो गया था, ठीक है। ये बात मैं मान रहा हूँ कि जो नोटिफिकेशन नहीं था उसकी वजह से थोड़ा सा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो गया, ठीक है। और मैं जो है मैं दूसरी वेबसाइट के ऊपर ज़्यादा देखता हूँ जो H P U N I B dot A C dot in है। और दोस्तों ऐसा नहीं है कि इस बार हुआ ऐसा, क्योंकि हर बार ही नोटिफिकेशन आता है इनका एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने का। आप सभी को पता होगा मैं हर बार आपको बताता हूँ कि एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का नोटिफिकेशन आ गया है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है। अगर आप मुझे मेरी वीडियोज़ देखते होंगे तो आपको पता होगा मैं किस तरह की अपडेट्स आपको देता हूँ, ठीक है। तो आई होप आप सभी अभी समझ रहे होंगे मुझे मैं क्या कहने की कोशिश यहाँ पे कर रहा था। और रही बात दोस्तों यहाँ पे वीडियोज़ की, तो मैंने अभी थोड़े दिन की बात है कि मैंने पौने एक बजे, रात के पौने एक बजे भी वीडियोज़ अपलोड की है। पौने एक बजे देख लो अभी, मतलब इतनी रात को कौन वीडियोज़ अपलोड करता है। मैंने रात को अपडेट आई थी एच पी यू बी एड की, तो मैंने पौने एक बजे जो है वीडियो अपलोड की थी।
दोस्तों मैं जब तक ऑफिशियल नहीं देख लेता मैं विश्वास नहीं करता हूं और मैं यही चाहता हूं कि आप तक सही इन्फो जाए, ठीक है। तभी मैंने वो वीडियो जो है थोड़ी देर के लिए प्राइवेट कर दी थी, बट उसमें यूजी और पीजी वालों के लिए भी इन्फो थी। मैंने सोचा कि अगर इसको प्राइवेट करता हूँ तो फिर उनको नहीं पता चलेगा, ठीक है। तो फिर फिर से मैंने वो पब्लिक में अभी कर दी है, ठीक है। तो ये है ऑफिशियल अपडेट, मैंने अभी बता दी है और मैंने एचपीयू में कॉल की थी तो उनसे भी कन्फर्म हो गया है अभी। तो आप सभी अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर सकते हो और जो जो मुझे अच्छे से जानते होंगे, जो मेरे रेगुलर सब्सक्राइबर होंगे, उनको पता है कि मेरी किस तरह की वीडियो रहती हैं, ठीक है। और जो कुछ भी थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग होगी उसके लिए सॉरी आप सभी से, ठीक है। आप सभी से माफ़ी चाहूँगा, ठीक है, जो भी थोड़ी बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई एक एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन की वजह से, ठीक है। तो अभी भर लेना अपने फॉर्म, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.